सभी पेरेंट्स और डियर स्टूडेंट्स को मेरी गुड मॉर्निंग। मैं मैथ लेक्चरर देवी सिंह आज फिर एक नई वीडियो के साथ आपके लिए लेकर के आया हूँ इंडेफिनेट इंटीग्रल का पार्ट थर्ड। तो स्टूडेंट्स, हम इस वीडियो में आपको इंडेफिनेट इंटीग्रल का पार्ट थर्ड कराएंगे। इससे पहले टू पार्ट्स हम करा चुके हैं आपको। वीडियो आपको पूरा देखना है, बार-बार कहते रहते हैं हम, मैथमेटिक्स का जो वीडियो है पूरा नहीं देखोगे तो आपकी कुछ भी समझ में नहीं आएगा। और दूसरी बात ये है कि यहाँ से आपको फॉर्मूले आपको याद करने हैं और करने ही पड़ेंगे, बिना फॉर्मूला याद किए कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व नहीं कर सकते। <coughs> वीडियो आपको अच्छा लगे फ्रेंड्स तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलते हैं, देखिए कुछ इम्पोर्टेंट यहाँ पर फॉर्मूले दिए हुए हैं। इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स की power n f dash x, ये होता है एफ एक्स की power n plus one over n plus one के इक्वल। प्लस सी आपको पता ही है, इनडेफिनेट जो इंटीग्रेशन होता है प्लस सी तो लास्ट में जब इंटीग्रेशन हम सॉल्व कर देते हैं प्लस सी तो सभी के पीछे आता है ही। सेकंड फॉर्मूला आपका integration of f dash x upon f x d x, इसका होता है लॉग एफ एक्स आपका होता है प्लस सी तो आपका आएगा ही। Integration of tan x d x, तो इसका होगा minus log cos x plus c और log sec x plus c. तो आप इसको भी लगा सकते हो और आप इसको भी लगा सकते हो। कहीं भी इंटीग्रेशन ऑफ टेन एक्स आपका आता है तो आप इन दोनों में से किसी भी एक फॉर्मूले को यूज कर सकते हो। Integration of cot x, cot x का होता है log sine x plus c और आपका होता है minus log cosec x plus c. आपके दो फॉर्मूले हैं कॉट एक्स के भी इंटीग्रेशन के, आप किसी भी एक फॉर्मूले का यूज कर सकते हो। Integration of sec x d x, तो यहाँ पर सेक एक्स के भी दो फॉर्मूले इंटीग्रेशन के, log sec x plus tan x भी आप यूज कर सकते हो प्लस सी, और log tan pi by four plus x by two plus c आप इसको भी यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स हर एक फॉर्मूले में जो है टेन एक्स का इंटीग्रेशन आपके दो फॉर्मूले हैं, कॉट एक्स के दो हैं, सेक एक्स के दो हैं, और इसी तरीके से आपके कोसेक एक्स का जब आप इंटीग्रेशन करोगे तो इसके भी आपके कोसेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, ये होता है आपका log cosec x minus cot x plus c और log tan x by two plus c. तो इसमें से आप किसी भी एक को लगा सकते हैं। तो मैं आपको इस फॉर्मूले को बताना चाहूँगा। पहले देखिए integration of sine x into cos x और डी एक्स आपका आ जाता है। तो यह ध्यान से देखिए, ये साइन एक्स जो फंक्शन है इसका जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो कॉस एक्स होता है। तो देखिए एफ एक्स की पावर एन या पावर कुछ नहीं है तो वन माना जाएगा, तो एन की वैल्यू वन हो गई। एफ डैश एक्स, तो इसका जो डिफ्रेंसिएशन है वो कॉस एक्स है, तो इसका जो इंटीग्रेशन होगा एफ एक्स की पावर एन प्लस वन, इसका मतलब इस पावर में एक प्लस कर देंगे तो ये आएगा साइन वन, जब इसकी पावर वन और वन कितना हो गया two, sine square x by two plus c आपका आंसर हो जाएगा। तो ये आपका इस तरीके से फॉर्मूला लगेगा। सेकंड फॉर्मूला आपका कैसे यूज होगा, देखिए integration of cos x over sine x और d x with respect to x करना इंटीग्रेशन। अब देखिए इसका जो डिफ्रेंसिएशन है वो क्या है, कॉस एक्स है, तो f dash x upon f x है, तो इसका क्या हो जाएगा लॉग एफ एक्स आपका हो जाएगा, तो लॉग साइन एक्स आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरीके से हमको ये फॉर्मूला लगाना है। नेक्स्ट आगे चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। देखिए इवेल्युएट द फॉलोइंग इंटीग्रल्स, मैंने आपको पहले बताया था पिछले वीडियोज़ में, जो फर्स्ट और सेकंड वीडियोज़ आपके थे वहाँ पर जो क्वेश्चंस दिए हुए थे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की यदि आपकी जो पावर है वो सेम रहती है तो न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड किया जाता है, और यदि न्यूमरेटर की पावर बड़ी होती है वेरिएबल की, किससे, डिनोमिनेटर से, तो उस सिचुएशन में भी हम न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं। अब यहाँ पर कंडीशन उल्टी दी हुई है, न्यूमरेटर की पावर छोटी है और डिनोमिनेटर की पावर बड़ी है, तो ऐसी सिचुएशन में हम कैसे सॉल्व करेंगे क्वेश्चंस को, चलिए सब्सटीट्यूट करना हमें पड़ेगा। यहाँ पर आपको बता देते हैं, देखिए कोई भी क्वेश्चन है सीधा इंटीग्रेशन दिया हुआ है तो आपको सभी क्वेश्चंस की शुरुआत करनी है लेट I equal to मान करके। सभी फंक्शनों को हम लेट I equal to मानेंगे, तो let I equal to integration of x over one plus x की पावर फोर डी एक्स ये है। तो integration of x over one plus, अब एक्स की फोर का हम क्या कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर इंटू डी एक्स कर सकते हैं। अब हम यहाँ पुट करेंगे x square equal to t, तो इसका किया जाएगा डिफ्रेंसिएशन, तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा टू एक्स डी एक्स और टी का हो जाएगा डी टी। तो यहाँ से एक्स डी एक्स की वैल्यू क्या आएगी, टू जाएगा राइट हैंड साइड में, तो one by two d t आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो ये ध्यान से देखिए एक्स डी एक्स की जगह हम इसकी जगह one by two d t रखेंगे, तो यहाँ आएगा integration of one by two तो बाहर और एक्स डी एक्स की जगह डी टी और वन प्लस टी स्क्वायर आपका नीचे आ जाएगा। तो वन बाई टू, अब ये जो होता है इसका इंटीग्रेशन क्या होता है, d t upon one plus t square का टेन इनवर्स टी होता है, टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी एक्स स्क्वायर, तो one by two tan inverse x square plus c आपका आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो ये है हमारा integration of x square over one plus x की पावर सिक्स डी एक्स। तो ये है आपका, यहाँ देखिए एक्स की सिक्स की जगह मैं आपको बता देता हूँ यहाँ फ्रेंड्स कि जो यहाँ पावर होती है उससे एक अधिक का हम परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं या क्यूब बनाते हैं, जो भी है। तो यह एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर एक्स की पावर सिक्स है तो यहाँ एक्स क्यूब का स्क्वायर हम लिख देंगे। तो यहाँ पर जो ऊपर आपकी जो वेरिएबल होता है उससे एक अधिक पावर की जगह हम सब्सटीट्यूट करते हैं टी। तो यहाँ पर पुट किया जाएगा x cube equal to t, so that इसका डिफ्रेंसिएशन करिए, three x square d x और टी का डी टी हो जाएगा, x square d x equal to one by three d t हो जाएगा। अब फ्रेंड्स क्या करना है, देखिए एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह one by three d t, one by three बाहर और डी टी आपका ऊपर आ जाएगा। तो वन प्लस टी स्क्वायर आपका आ चुका है, तो वन बाई थ्री और ये आपका हो जाएगा tan inverse t plus c. T की जगह टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, टी की वैल्यू आपकी एक्स क्यूब आपकी आ जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका ऐसा ही है। देखिए integration of x over x square plus one का होल स्क्वायर, मैंने आपको अभी बताया था कि भाई जो डिनोमिनेटर में एक अधिक पावर होती है उसकी जगह हम टी पुट करते हैं। ये तो यहाँ एक्स है, यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस वन है। आपको पता है कि जो आपका कांस्टेंट होता है उसका जो डिफ्रेंसिएशन होता है वो जीरो होता है, इस वजह से कांस्टेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उस पूरे की जगह भी हम टी पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह टी पुट किया, two x d x d t हो गया, तो x d x equal to one by two d t हो गया। तो यहाँ पर one by two d t और इसकी जगह आपका टी स्क्वायर आएगा, तो वन ओवर टी स्क्वायर को टी स्क्वायर को ऊपर ले गए, टी की power minus two d t हो गया। अब क्या किया जाएगा, इसका जब इंटीग्रेशन आप करोगे, वन प्लस करोगे पावर में तो माइनस टू प्लस वन और माइनस टू प्लस वन, तो ये आ जाएगा आपका माइनस वन बाई टू तो आपका बाहर है ही, टी की पावर माइनस वन, क्योंकि यहाँ माइनस वन था तो ये आगे चला जाएगा माइनस, तो ये क्या हुआ, पावर को पॉजिटिव बनाएंगे, टी की पावर माइनस वन है तो वन अपॉन टू टी आपका हो जाएगा, माइनस आपका है ही प्लस सी, टी की जगह टी की वैल्यू आपकी रख दी जाएगी और आंसर आपका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर देखिए ये आ चुका है, वन प्लस एक्स क्यूब की जगह टी पुट करो, three x square d x d t हो जाएगा, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। मैंने बार बार आपको बताया कि जो न्यूमरेटर में जो आपकी जो पावर होती है उससे एक अधिक की जगह हम टी पुट करते हैं और ये उसके साथ कोई कांस्टेंट होता है तो टोटल की जगह ही हम टी पुट कर लेते हैं, क्योंकि कांस्टेंट का जो डिफ्रेंसिएशन होता है हमारा जीरो होता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, वन प्लस एक्स की power four equal to four x cube d x equal to d t हो जाएगा, x cube d x one by four d t, one by four बाहर ले लिया, डी टी बाई टी आपका आ जाएगा वन बाई फोर, ये आपका लॉग टी हो जाएगा, लॉग टी की वैल्यू आपकी वन प्लस एक्स की फोर और ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से इस क्वेश्चन पर चलते हैं फ्रेंड्स। तो ये क्वेश्चन आपका है, क्या दिया हुआ है देखिए ध्यान से, integration of x square over two plus three x cube का क्यूब डी एक्स है, एक पावर अधिक है, टू कॉन्स्टेंट है, तो इस अंदर वाले की जगह टी पुट कर लिया जाएगा। डिफ्रेंसिएशन करोगे nine x square d x equal d t हो जाएगा, x square d x equal one by nine d t आपका आ जाएगा। अब आप क्या करोगे friends, one by nine d t by t cube और इसको ऊपर ले जा करके इंटीग्रेशन कर दिया जाएगा।
पा, पावर जो है आपकी वन प्लस की जाती है इंटीग्रेशन में, और लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू यहाँ रख दी जाएगी और आंसर आपका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, let I equal to integration of x minus one over x square plus one है, तो एक्स के अपॉन में से अलग कर लिया जाएगा, वन के अपॉन में अलग कर लिया जाएगा, तो ये आपका I one मान लिया गया है। तो इसे आप I one मानोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह टी पुट करोगे, two x d x d t हो जाएगा, x d x equal to one by two आपका डी टी हो जाएगा। इसके बाद में one by two d t by t, तो यहाँ वन अपॉन टी का जो इंटीग्रेशन है लॉग टी, टी की जगह टी की वैल्यू आपकी आ जाएगी प्लस में सी। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसकी जगह इसके आंसर को रख दिया जाएगा और यहाँ टेन इनवर्स एक्स इसका होता ही है, तो minus tan inverse x plus c आपका आंसर आ चुका है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर भी डिनोमिनेटर की जगह आप टी पुट करोगे डिफ्रेंसिएशन, उसके बाद में आपका आंसर आ जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। डिनोमिनेटर की जगह आप टी पुट करोगे, two x plus nine d x d t हो जाएगा, तो d t by t log t और टी की जगह टी की वैल्यू आपकी रख दी जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट पर। तो let I equal to integration of x over under root two x square plus three d x है, तो यहाँ पर अंडर रूट के अंदर जो फंक्शन है इसकी जगह टी पुट करोगे, डिफ्रेंसिएशन करो, फोर एक्स थ्री का जीरो हो जाएगा, डिफ्रेंसिएशन दिखाया नहीं गया है, four x d x equal d t, तो x d x equal d t by four, तो one by four integration of d t by under root t, तो इसको ऊपर ले जाया जाएगा, इंटीग्रेशन करके लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Let I equal to two x into x square plus two की power three by two d x, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस टू की जगह टी पुट करेंगे, two x d x d t हो जाएगा, तो टी की power three by two d t हो जाएगा, पावर वन प्लस करोगे ऊपर भी और नीचे भी, और लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर भी क्या करना है आपको, एक्स की पावर फाइव है तो यहाँ x cube into x square में तोड़ देंगे, यहाँ पर हम x cube minus one equal to t put करेंगे, three x square d x equal d t हो जाएगा, x square d x equal to one by three d t, तो एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह तो one by three d t हो गया, और ये आपका आ चुका है टी की वन बाई थ्री, और ये आपका टी आ चुका है यहाँ टी प्लस वन हो जाएगा। क्यों हो जाएगा t plus one, x cube की जगह, भाई जब x cube minus one equal to t आपने रखा तो एक्स क्यूब इक्वल टू हो जाएगा टी प्लस वन। इस तरीके से यहाँ पर ये टी प्लस वन इसने रख दिया है, तो टी प्लस वन आया तो अंदर मल्टीप्लाई की टी, टी की पावर वन प्लस थ्री की, इसका अलग इंटीग्रेशन किया, इसका अलग किया, पावर्स को उल्टा कर दिया जाएगा और ये आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एग्जाम्पल सेकंड क्या है, evaluate the following integration of सभी को लेट आई इक्वल टू के बराबर मानेंगे हम, तो यहाँ पर अंडर रूट एक्स की जगह टी पुट किया जाएगा। तो यहाँ देखते हैं, देखिए क्वेश्चन पर आ जाइए सीधे।
तो यहाँ लेट I equal to ये फ़ंक्शन आपका दिया हुआ है जिसका इंटीग्रेशन करना है, put under root x equal t, इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो ये आएगा वन ओवर, देखिए अंडर रूट एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन होता है one over two under root x और डी एक्स इक्वल टू आपका डी टी आ जाएगा। तो यहाँ पर one over under root x एक डी एक्स इक्वल टू जो टू अपॉन में है ये मल्टीप्लाई में चला जाएगा, टू डी टी हो जाएगा। तो इस तरीके से इसने स्टूडेंट्स ये यहाँ one over under root x d x two d t सीधा लिख दिया है। तो यहाँ पर ये आया cos t into two d t, two बाहर चला गया। कॉस टी का क्या इंटीग्रेशन होता है, कॉस का होता है साइन टी, टी की जगह टी की वैल्यू रख देंगे अंडर रूट एक्स और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका let I equal to integration of e की पावर एक्स कॉस ई की पावर एक्स डी एक्स है, तो ई की पावर एक्स की जगह टी पुट करोगे ई की power x d x d t, तो इसका इंटीग्रेशन आप आराम से कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फिर चलते हैं, ये है आपका ई की power x cosec square e की पावर एक्स, फिर वही बात है यहाँ पर ई की पावर एक्स की जगह टी पुट करेंगे तो ई की पावर एक्स की जगह टी पुट करोगे ई की power x d x d t हो जाएगा, तो cos cosec square t d t होगा। कोसेक स्क्वायर का जो इंटीग्रेशन होता है minus cot t plus c होता है, टी की जगह टी की वैल्यू रख देंगे ई की पावर एक्स और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी आपका, ये क्या है इसमें, let I equal to integration of n into x की power n minus one sine x की पावर एन डी एक्स है आपका। तो यहाँ एक्स की पावर एन की जगह टी पुट किया जाएगा, तो यहाँ इसका डिफ्रेंसिएशन किया डी एक्स डी टी हो जाएगा, तो ये तो आपका ये और ये तो डी टी में चला गया, तो ये आपका आया साइन टी आपका आ जाएगा सीधा, साइन का integration minus cos t plus c, t की जगह टी की वैल्यू आपकी रख दी जाएगी एक्स की पावर एन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन है आपका, फिर मैंने आपको बताया था ना कि यहाँ एक्स क्यूब है, एक अधिक पावर की जगह पर टी पुट किया जाता है, तो एक्स की फोर इक्वल टू टी, तो four x cube d x equal to d t हो जाएगा, x cube d x equal to one by four d t आपका हो चुका है, one by four d t यहाँ और इसकी जगह कॉस टी हो जाएगा, कॉस टी का इंटीग्रेशन साइन टी, टी की जगह एक्स की पावर फोर रख दिया और आपका आंसर आ चुका है। तो स्टूडेंट्स बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस हैं, इनमें बहुत ही ज़्यादा सिंपल है यदि फॉर्मूले आप पर आते हैं तो, और डिफ्रेंशिएशन का चैप्टर आपने ढंग से कर लिया है, क्योंकि डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन साथ साथ चल रहा है हर क्वेश्चंस में, आप देख ही रहे हो। तो यहाँ पर हम फिर टी पुट कर लेंगे, तो इसका डिफ्रेंशिएशन किया, या ई की power minus x d x equal to minus one by two d t हो जाएगा, तो माइनस वन बाई टू बाहर cosec square t, cosec square का माइनस कॉट हो जाएगा, और यहाँ पर माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, one by two cot t plus c, तो टी की जगह टी की वैल्यू रख देंगे और आपका आंसर आ जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पर, ये आपका integration of cos cube a x plus b sine a x plus b d x है। तो यहाँ देखिए कॉस ए एक्स प्लस बी की जगह हमने टी पुट किया, minus a sine a x plus b d x d t, इसका डिफ्रेंसिएशन ये हो गया, माइनस को इधर ले जाएंगे और ए को भी आप इधर ले जाओगे तो ये आपका आ जाएगा। देखिए ये तो हो गया आपका टी क्यूब और इसकी जगह हम जो रखेंगे वो आ जाएगा minus one over a d t, तो माइनस वन ओवर ए बाहर आ जाएगा तो टी क्यूब डी टी हो जाएगा, टी क्यूब का इंटीग्रेशन हो जाएगा टी की पावर फोर बाई फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर minus one by four a और टी की जगह टी की वैल्यू रखी cos four into a x plus b plus c आपका आ जाएगा। नेक्स्ट है आपका let I equal to integration of, ये है अंडर रूट यहाँ पर साइन टू एक्स और cos two x d x, तो under root sine two x cos two x d x इसका इंटीग्रेशन करना है। क्या करोगे, साइन टू एक्स जगह टी पुट करो, two cos two x d x d t हो जाएगा और टी की वन बाई टू इंटीग्रेशन करके वैल्यू रख देंगे टी की जगह टी की। चलते हैं नेक्स्ट पर, ये है आपका यहाँ पर let I equal to integration of sec cube x tan x d x हो जाएगा। सेक क्यूब को आप यहाँ चेंज कर दोगे किस में, sec square into sec x में यहाँ करना पड़ेगा। सेक स्क्वायर जो आपका यहाँ दिया हुआ है, यहाँ सेक की जगह ही हम क्या पुट कर देंगे, टी पुट कर देंगे। तो सेक की जगह आप टी पुट करोगे तो सेक एक्स का differentiation sec x tan x होता है, डी एक्स डी टी हो जाएगा, तो t square d t, t cube by three plus c और ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम, let I equal to t equal to integration of cos six x under root one plus sine six x d x हो जाएगा। तो यहाँ पर ये दिया हुआ है, अब यहाँ पर क्या करना है, one plus sine six x की जगह टी पुट करना है, तो six cos six x d x d t हो जाएगा, cos six x d x equal one by six d t हो जाएगा, तो one by six d t अंदर और यहाँ पर टी रख देंगे one plus sine six x की जगह, तो अंडर रूट टी, टी की power one by two, integration करेंगे तो प्लस वन करेंगे, जब one by two plus one करेंगे तो थ्री बाई टू ऊपर पावर में और थ्री बाई टू नीचे, तो इसका वन बाई सिक्स है ही, थ्री बाई टू का टू बाई थ्री हो जाएगा, यहाँ से दो तिया छः हो जाएगा, तीन तिया नौ, one by three nine, t की पावर थ्री बाई टू और टी की जगह टी की वैल्यू रख दी, तो ये आपका आंसर आ चुका है। इससे आगे चलते हैं फ्रेंड्स, इस टोटल की जगह ए प्लस बी ई की पावर एक्स की जगह टी रखेंगे तो यहाँ पर इसका डिफ्रेंसिएशन किया जाएगा, तो ए, ए का तो जीरो हो जाएगा, बी ई की पावर एक्स का बी की पावर एक्स डी एक्स और टी का डी टी हो जाएगा, ई की power x d x equal one by b d t आ जाएगा, तो टी की पावर सिक्स डी टी, तो यहाँ टी की पावर सिक्स का इंटीग्रेशन एक पावर प्लस करोगे ना इसमें सिक्स में वन प्लस करोगे तो टी की पावर सेवन बाई सेवन, तो लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी, आंसर आपका आ जाएगा। अब चलते हैं यहाँ एग्जाम्पल थर्ड की तरफ। लेट I equal to तो सभी को मानना है, तो देखिए लेट I equal to ये दे दिया है, यहाँ x minus a equal t put किया तो d x equal to d t, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या निकलेगी, ए प्लस टी आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पर आपका आया friends integration of a plus t over under root t, तो ए के अपॉन में अलग कर दिया जाएगा, इसके अपॉन में अलग कर दिया जाएगा, ए को बाहर ले लिया जाएगा, जो अपॉन में अंडर रूट टी है इसको ऊपर ले जाया जाएगा, ये ऊपर आपका है ही, अलग अलग इंटीग्रेशन करके टी की जगह टी की वैल्यू रख देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, let I equal to integration of, यहाँ पर ये दिया हुआ है तो क्या किया जाएगा, देखिए टू से हम इसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, टू से डिवाइड कर लेते हैं, one plus under root x की जगह टी पुट किया जाएगा, इसका differentiation one over two under root x d x d t हो जाएगा, तो ये तो डी टी बन चुका है आपका, और ये one upon t d t हो गया, तो लॉग टी हो गया, टू आगे है ही, टी की जगह टी की वैल्यू, और आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, तो ये आपका है integration of d x over under root x plus में क्यूब रूट ऑफ एक्स, तो ये दिया हुआ है अंडर रूट एक्स की वैल्यू एक्स की वन बाई टू और इसकी वैल्यू आपकी है एक्स की पावर वन बाई थ्री। तो यहाँ पर आपको ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपको ध्यान भी रखना है। क्या ध्यान रखना है, यहाँ पर हम पुट करेंगे इस क्वेश्चन में एक्स की पावर वन बाई सिक्स की जगह टी पुट करोगे तो यहाँ पर जो एक्स की वैल्यू आएगी वन बाई सिक्स को इधर लेकर के जाओगे, टी की पावर सिक्स यहाँ हो जाएगा, तो डी एक्स इक्वल टू आपका आ जाएगा एक्स का डी एक्स और सिक्स टी की पावर फाइव आपका और डी टी आपका यहाँ डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा। यही इसने किया है यहाँ पर, तो क्या किया, एक्स की जगह टी की पावर सिक्स, टी की पावर सिक्स, तो यहाँ से दो तीन छः, थ्री बार कैंसिल और तीन दूनी छः, टू बार कैंसिल, तो ये आया सिक्स टी की पावर फाइव ऊपर है। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, आगे चलिए, टी की पावर सिक्स को तो बाहर ले लिया, टी की पावर फाइव है तो t square into t cube over में ये आपका दिया हुआ है, टी स्क्वायर आपका नीचे से कॉमन आ रहा है, टी स्क्वायर से टी स्क्वायर कॉमन, तो आपका ये आपका फ्रेंड्स आ चुका है। जब क्वेश्चन आपका ये बन चुका है तो फर्स्ट एक्सरसाइज का क्वेश्चन हो गया है, जैसा हमने वीडियो फर्स्ट में कराया था। तो क्योंकि न्यूमरेटर की पावर बड़ी है, डिनोमिनेटर की छोटी है, तो डिवाइड करेंगे, ये आया आपका आंसर, आगे लिखा माइनस वन रिमाइंडर ऊपर और डिवाइजर आपका नीचे लिख दिया। अब क्या करेंगे, सभी का इंटीग्रेशन अलग अलग कर दिया है फ्रेंड्स, और लास्ट में टी की जगह हमने वन बाई सिक्स रख दिया है और ये आपका फिर आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लेट I equal to ये दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो अंडर रूट के अंदर जो भी फंक्शन है पूरे की जगह टी रखा जाएगा, so that two x plus one d x equal to d t हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए इसको फिर हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों साइड में, तो four x plus two d x equal to d t हो जाएगा। तो इसकी जगह हम फ्रेंड्स इसकी और इसकी जगह तो टू डी टी आ जाएगा, टू तो बाहर हो गया, और इसकी और इसकी जगह डी टी और under root t d t आपका हो चुका है। अब अंडर रूट टी का आप इंटीग्रेशन जानते ही हो, आपका आंसर आ जाएगा, टी की जगह टी का वैल्यू रख दी जाएगी। नेक्स्ट आपका है ये यहाँ पर let I equal to integration of x under root three x minus two d x है, तो यहाँ पर under root three x minus two की जगह क्या करेंगे, टी पुट कर देंगे पूरे की जगह, एस बी एस किया जाएगा तो ये आ जाएगा। जब यहाँ से इंटीग्रेशन ये डिफ्रेंशिएशन करोगे टी स्क्वायर का तो टू टी डी टी और यहाँ से थ्री और एक्स का हो जाएगा डी एक्स। तो डी एक्स की वैल्यू यहाँ से friends I two by three t d t. तो यहाँ से t square equal three x minus two, x की वैल्यू आपकी ये आ चुकी है। एक्स की जगह यहाँ एक्स की वैल्यू, इसकी जगह टी और डी एक्स की जगह हमारी जो वैल्यू आई थी टू बाई थ्री टी आपका यहाँ आ चुका है। सारी वैल्यू पुट कर दी, यहाँ से आपका two by nine, three three जा नाइन बाहर आ चुका है। तो यहाँ पर देखिए टी और T, T square, T square की मल्टीप्लाई अंदर करेंगे, टी की power four plus two t square d t आपका आ जाएगा। उसके बाद में यहाँ देखिए टू बाई नाइन बाहर है ही, इसका इंटीग्रेशन टी की power five by five plus two है t cube by three plus c आपका हो जाएगा। अब लास्ट में टू बाई नाइन को अंदर खोला जाएगा, अंदर ले गए, टी की जगह लास्ट में टी की वैल्यू रख दी जाएगी और आपका आंसर आ चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये है आपका let I equal to integration of under root e power x minus one d x, पूरे की जगह टी पुट कर लिया जाएगा, एस बी एस करोगे ये आएगा, e power x d x equal to t d t हो जाएगा। डी एक्स की वैल्यू आपकी ये आ चुकी है। तो यहाँ पर ई की पावर एक्स की वैल्यू क्या है, ई की पावर एक्स की वैल्यू यहाँ से निकल आएगी, e की power x equal to one plus t square आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ वन प्लस टी स्क्वायर आ चुका है। अब क्या करोगे फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए इसकी जगह टी पुट किया और डी एक्स की जगह ये वैल्यू पुट की, तो ये आपका आया टू बाहर आ चुका है, t square over one plus t square. तो यहाँ वन प्लस किया वन माइनस किया, तो इसके अपॉन में अलग किया इसे और माइनस वन के अपॉन में अलग किया, तो ये वन बार कैंसिल हुआ तो ये वन आया। इसके बाद में ये आपका टेन इनवर्स टी आपका होता ही है, तो टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका seventh, let I equal to integration of three plus seven x into under root nine minus three x d x आपका है। तो under root nine minus three x की जगह टी पुट किया जाएगा, so that nine minus three x equal to t square. तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन किया जाएगा, नाइन का तो जीरो हो जाएगा, तो minus three d x two t और टी का डी टी हो जाएगा। डी एक्स की वैल्यू यहाँ से minus two by three t d t आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू जब आप यहाँ से फ्रेंड्स निकालोगे, एक्स की वैल्यू यहाँ से निकलेगी तो एक्स की वैल्यू आपकी ये आ जाएगी। तो यहाँ पर थ्री प्लस सेवन, एक्स की जगह एक्स की वैल्यू, इसकी जगह टी रखा और डी एक्स की जगह आपकी ये वैल्यू आई। यहाँ जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आपका आएगा, जब आप मल्टीप्लाई इसकी करोगे, देखिए थ्री एलसीएम ले लिया है, थ्री थ्री जा आपका नाइन हो चुका है, सात नम तिरसठ minus seven t square by three. और इसके बाद में देखिए फ्रेंड्स जब हम इसे देखते हैं आगे तो ये आपका आएगा minus two by three t square आपका है ही। अब यहाँ पर माइनस टू तो ऊपर है, थ्री थ्री जा नाइन नीचे, ये माइनस टू बाई नाइन ले लिया बाहर, टी स्क्वायर की मल्टीप्लाई यहाँ पर देखिए यहाँ जो है अंदर ये हो जाएगा sixty three plus nine seventy two minus seven t square और बाहर टी स्क्वायर आपका है ही, मल्टीप्लाई करोगे ये आएगा, अलग अलग इंटीग्रेशन दोनों का कर देंगे तो ये आ चुका है, प्लस में सी आपका होगा ही, लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू यहाँ रख दी जाएगी और ये आपका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। ये क्वेश्चन है आपका लेट I equal to माना जाएगा, तो लेट I equal to इसे आप मान लोगे तो इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ से अंडर रूट एक्स कॉमन ले लिया जाएगा नीचे से, तो ये कॉमन लिया तो under root x minus one आया, तो under root x minus one की जगह टी पुट किया तो यहाँ पर one over two under root x d x d t बन चुका है, one upon under root x d x equal to d t हो गया, टू बाहर आ जाएगा और यहाँ पर one by t d t, तो वन बाई टी का मतलब लॉग टी प्लस सी, तो two log under root x minus one plus c आपका आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। लेट I equal to ही माना जाएगा, आपको पता ही है न्यूमरेटर की जगह अंडर रूट के अंदर जो फंक्शन है टी रख दिया जाएगा, तो थ्री का तो जीरो हो गया और यहाँ पर लॉग एक्स का हो जाएगा differentiation one one over x और d x, one over x d x और टी का हो जाएगा यहाँ पर क्या डी टी हो जाएगा। यहाँ डी टी करने के बाद में ये आया फंक्शन आपका। अब जब आप इसे टी में कन्वर्ट करोगे तो ये ऊपर तो अंडर रूट टी आया और यहाँ देखिए one over x d x, मतलब यहाँ देखिए जो ये one over x d x है इसकी जगह डी टी आ चुका है और इसकी जगह अंडर रूट टी आ चुका है। टी की थ्री बाई टू इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा upon three by two, three by two का टू बाई थ्री हो जाएगा, टी की power three by two plus c और टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी और ये आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो ये है आपका लॉग एक्स की जगह टी पुट करोगे फ्रेंड्स तो one over x d x d t हो जाएगा, तो one over t square d t और सीधा आपका इंटीग्रेशन हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। ऐसे यहाँ पर देखिए लॉग एक्स स्क्वायर है तो हम इसको टू को आगे ले आएंगे, two log x over x d x हो जाएगा, लॉग एक्स की जगह टी पुट करोगे one over x d x d t हो जाएगा और इसके बाद इंटीग्रेशन आपका आ जाएगा। नेक्स्ट है आपका, फिर देखिए फिर वही सिस्टम है, लॉग एक्स का whole square over x d x, log x की जगह t, so that one over x d x d t हो जाएगा और यहाँ पर टी स्क्वायर लॉग एक्स की जगह टी पुट करोगे टी स्क्वायर डी टी हो जाएगा, t cube by three plus c, तो वन बाई थ्री टी की जगह लॉग एक्स रखो, लॉग एक्स का क्यूब प्लस सी आपका आंसर हो जाएगा। प्लस सी तो INDEFINITE INTEGRATION में आता ही आता है। इससे आगे चलते हैं हम, तो ये आपका है one over x cos log x d x, तो लॉग एक्स की जगह आप टी पुट करोगे सो that log x का one over x d x d t हो जाएगा, तो यहाँ पर ये आपका कॉस टी डी टी हो जाएगा, कॉस टी का sine t plus c, t की जगह टी की वैल्यू आंसर आ चुका है। लॉग एक्स की जगह टी पुट कर लिया जाएगा, one over x d x d t हो जाएगा, sec square t, sec square t का integration tan t plus c आपका हो जाएगा और यही आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका let I equal to integration of one over x Cos square one plus log x d x आपका ये है, तो वन प्लस लॉग एक्स की जगह टी पुट करोगे तो one over x d x d t हो जाएगा, तो d t over cos square t, cos square sec square होता है और सेक्स स्क्वायर का integration tan t plus c और टी की जगह टी की वैल्यू आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका यहाँ पर क्या है, let I equal to integration of one over x square cos square one over x d x आपका दिया हुआ है, तो यहाँ वन ओवर एक्स की जगह टी पुट करोगे, क्योंकि वन ओवर एक्स का differentiation minus one over x square होता है ना, तो डी एक्स डी टी हो जाएगा, तो one over x square d x equal minus d t, तो minus d t over cos square t, cos square का उल्टा सेक्स स्क्वायर टी, सेक का इंटीग्रेशन टेन टी आपका हो जाएगा, और यहाँ पर ये minus tan one by x plus c आपका आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो ये क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है, integration of let I equal to, तो सभी में मानना ही है, मैं पहले आपको बता चुका हूँ। तो यहाँ पर एक्स ई की पावर एक्स की जगह टी पुट होगा, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ प्रोडक्ट रूल लगेगा, first differentiation of second plus second differentiation of first, x का डी एक्स टी का डी टी हो जाएगा, ई की पावर एक्स कॉमन तो डी एक्स डी टी। तो यहाँ पर देखिए ई की power x one plus x d x, numerator total की जगह डी टी आ जाएगा, d t upon cos square t sec square t tan t plus c आपका आंसर, टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर ऐसा ही है ये सेम, क्या किया, क्या किया जाएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया हुआ है, tan inverse x equal to t, tan inverse x का डिफ्रेंसिएशन हुआ one over one plus x square d x d t हो जाएगा, तो टी स्क्वायर डी टी आपका आएगा। डिफ्रेंसिएशन तो हमने यहाँ कर चुके हैं, यहाँ टी स्क्वायर का जब आप इंटीग्रेशन करोगे तो टी स्क्वायर का हो जाएगा t cube by three plus c, तो वन बाई थ्री, टी की वैल्यू टेन इनवर्स एक्स का क्यूब प्लस सी आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर भी tan inverse x equal t बिल्कुल सेम है, कुछ भी चेंजिंग नहीं है। नेक्स्ट यहाँ देखिए, यहाँ पर आप अंडर रूट के अंदर जो भी फंक्शन है टोटल की जगह टी पुट करोगे तो ये आपका आ जाएगा माइनस टू कॉस का minus sine x d x d t हो जाएगा, sine x d x equal minus one by two d t हो जाएगा। तो ये आपका आया, इसको ऊपर ले गए, इंटीग्रेशन किया प्लस वन करके पावर में और आपका टी की जगह टी की वैल्यू यहाँ रख दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका चलते हैं, ये है आपका यहाँ पर टेन इनवर्स एक्स क्यूब की जगह टी पुट करोगे तो यहाँ पर one over one plus x square, तो मतलब एक्स क्यूब का जब स्क्वायर करोगे तो एक्स की सिक्स आएगा और एक्स क्यूब का जो डिफ्रेंसिएशन होगा एंगल का थ्री एक्स स्क्वायर, एक्स का डी एक्स और टी का डी टी आपका आ जाएगा। तो x square over one plus x की पावर सिक्स डी एक्स और यहाँ थ्री को इधर ले जाओगे तो one by three d t आपका हो जाएगा। तो ये आपका आया, ये टोटल तो हो गया जी आपका क्या, यहाँ पर हमने टी रखा था तो ये तो आपका टी हुआ और इस टोटल की जगह एक्स स्क्वायर वन प्लस में x power six d x जगह डी टी आया, तो यहाँ पर वन बाई थ्री बाहर t d t, t square by two, t की जगह टी की value tan inverse x cube का स्क्वायर, ये आपका आंसर आ चुका है। यहाँ पर आप फिर लिखोगे tan inverse x equal to t, तो one over one plus x square d x d t हो जाएगा, सेक्स स्क्वायर टू टी, तो सेक्स स्क्वायर का integration tan two t by two और टेन की टू टी बाई टू तो है ही, टी की जगह टी की वैल्यू रखो, आपका आंसर आ चुका है प्लस सी करके। जहाँ भी आपका इंटीग्रेशन सॉल्व हो जाएगा, जैसे इंटीग्रेशन का नोटेशन हटेगा बाद में प्लस सी लगा दिया जाता है INDEFINITE INTEGRATION में, जिसमें लिमिट्स नहीं दी हुई होती। तो यहाँ पर integration of x cube into sine tan inverse x power four ये दिया हुआ है, tan inverse x power four की जगह टी, फिर वही सिस्टम है बिल्कुल सेम है, आ जाएगा। यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स स्क्वायर की जगह टी पुट होगा, बिल्कुल सेम है। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखिए let I equal to integration of tan की power four under root x x square under root x over under root x, तो यहाँ पर tan under root x equal to क्या पुट किया जाएगा टी, तो sec square under root x और अंडर रूट एक्स का one over two under root x d x d t हो जाएगा, तो sec square under root x over यहाँ अंडर रूट एक्स, और जो टू था ये राइट हैंड साइड में टू डी टी हो जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, टू तो आ गया बाहर, ये टी की पावर फोर हो गया, और यहाँ पर sec square under root x over under root x d x total d t हो गया। टी की पावर फोर का इंटीग्रेशन आपका क्या हुआ, टी की power five by five plus c, और यहाँ टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी क्या, टेन अंडर रूट एक्स, तो यहाँ रखी जाएगी, पावर फाइव है तो पावर फाइव टेन की power five under root x plus c आपका आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट पर, तो नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका, देखते हैं let I equal to integration of one over cos square x into one minus tan x का होल स्क्वायर, तो कॉस का उल्टा सेक्स स्क्वायर होता है, तो वन माइनस टेन एक्स की जगह टी, तो ये हो जाएगा माइनस तो आगे है ही, वन का तो जीरो हो जाएगा, टेन का differentiation sec square x d x d t हो जाएगा, तो माइनस को राइट हैंड साइड में ले गए तो minus one over t square d t बना, माइनस बाहर टी स्क्वायर को ऊपर ले गए और इसका इंटीग्रेशन कर दिया, लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू रख दी है। अब चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन है हमारा let I equal to integration of sine inverse x का cube over under root one minus x square d x, sine inverse x की जगह टी पुट करोगे तो one over under root one minus x square d x equal to d t, तो यहाँ पर integration of t cube d t आपका बनेगा, इंटीग्रेशन आपका हो जाएगा। इंटीग्रेशन करते समय फ्रेंड्स आपको पता है डिफ्रेंसिएशन में तो पावर में वन कम किया जाता है और इंटीग्रेशन में पावर में वन प्लस किया जाता है। डिफ्रेंसिएशन में आपकी पावर आगे आती है और इंटीग्रेशन में आपकी पावर डिवाइड में जाती है। तो यहाँ पर देखिए ये इलेवंथ जो पार्ट है आपका, इसकी जगह सेकंड इनवर्स एक्स की जगह टी पुट करोगे, इसका डिफ्रेंसिएशन करोगे, one over x under root x square minus one d x equal d t हो जाएगा, integration of t d t. तो यहाँ पर टी की जो इंटीग्रेशन आएगा t square by two plus c, तो यहाँ आपका one by two t square का मतलब सेक इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर प्लस सी आपका आ जाएगा। तो यही आपका क्या है, आपका आंसर है फ्रेंड्स। इससे आगे जब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं तो यहाँ पर देखिए integration of x tan inverse x square over one plus x की पावर फोर डी एक्स, तो यहाँ पर टेन इनवर्स एक्स स्क्वायर आपका क्या है, टी पुट हो जाएगा यहाँ पर, तो ये आएगा एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स और टेन इनवर्स एक्स स्क्वायर का हो जाएगा one over one plus x की पावर फोर हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर का जब स्क्वायर करोगे तो एक्स की पावर फोर होगा ही होगा, एक्स का डी एक्स हो जाएगा, टी का डी टी हो जाएगा। टू को आप इधर ले जाओगे तो x over One plus x four d x one by two d t हो जाएगा, तो one by two t d t आएगा, तो टी का integration t square by two plus c आपका हो जाएगा, टी की जगह टी की वैल्यू रखी जाएगी, तो ये आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका है cot integration of cot x over log sine x. तो यहाँ पर देखिए सीधी सी बात है, यहाँ पर भी सब्सटीट्यूट होगा, लॉग साइन एक्स की जगह टी, लॉग साइन एक्स का differentiation one over sine x, sine का cos x d x d t, cot x d x d t हो जाएगा। Integration of d t over t, तो लॉग टी प्लस सी आ जाएगा, टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका integration of cot t over three plus two log sine x d x हो जाएगा, डिनोमिनेटर की जगह टी पुट किया, थ्री का जीरो हो गया, और यहाँ पर टू का टू है ही, लॉग साइन एक्स का one over sine x, sine x का cos x d x, t का आपका डी टी हो जाएगा, तो two cot x d x one by two d t हो गया, क्योंकि टू को भी हम राइट हैंड साइड में ही ले गए, तो one by two d t by two, फिर वही तरीका है, टी की जगह टी की वैल्यू आपकी रख दी जाएगी। यहाँ पर वन प्लस लॉग एक्स की जगह टी पुट किया जाएगा, one over x d x d t हो जाएगा, फिर ऐसे ही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये है आपका let I equal to integration of x plus one into x plus log x का होल स्क्वायर ओवर एक्स है। तो यहाँ पर हम पुट करेंगे, देखिए पुट बाद में करेंगे, पहले हम एक काम कर लेते हैं। यहाँ पर ये जो दिया हुआ है आपका वो एक्स प्लस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ये तो आपका है ही, इसको इसके अपॉन में कर लेते हैं। जो ये एक्स आपका दिया हुआ है, इस एक्स को देखिए एक्स के अपॉन वाला कर लेंगे तो वन आएगा, प्लस वन ओवर एक्स, और ये आपका जो फंक्शन आपका है ही, ये आपका दिया हुआ ही है। तो यहाँ पर हम एक्स प्लस लॉग एक्स की जगह टी पुट करेंगे तो one plus one over x d x d t हो जाएगा, और यहाँ पर ये टी स्क्वायर डी टी आएगा और t cube by three plus c, t की जगह टी की वैल्यू, और आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट है आपका क्या है इसमें, इंटीग्रेशन ऑफ, यहाँ पर integration of one over x log x log log x d x आ जाएगा। तो यहाँ लॉग लॉग एक्स की जगह आप टी पुट करोगे इसकी जगह, तो लॉग का तो वन हो गया differentiation one over log x, और लॉग एक्स का one over x d x equal to d t आपका आ जाएगा, तो डी टी ओवर टी आएगा लॉग टी, और टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अब हम चलते हैं। साइन इनवर्स एक्स की जगह आप टी पुट करोगे तो one over under root one minus x over d x d t हो जाएगा, तो डी टी बाई टी ये बन जाएगा, लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। यहाँ पर भी टेन इनवर्स एक्स की जगह टी पुट होगा, one over one plus x over d x d t, तो integration of d t by t, फिर ये भी ऐसा ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर चलते हैं। तो यहाँ पर सेक इनवर्स एक्स की जगह टी पुट होगा तो one over x into under root x square minus one d x equal to d t हो जाएगा, तो ये आपका डी टी बाई टी फिर ये बन जाएगा, लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी, क्योंकि वन ओवर टी का इंटीग्रेशन लॉग टी आपका होता है। चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, ये आपका दिया हुआ है लेट I equal to, जो डिनोमिनेटर है इसकी जगह हम टी पुट करेंगे, जब टी पुट करोगे तो एक्स की पावर टेन का हो जाएगा टेन एक्स पावर नाइन, और एक पावर एक्स एक power x into log a log ten हो जाएगा, डी एक्स डी टी हो जाएगा, तो न्यूमरेटर पूरा डी टी में चला जाएगा, तो d t by t log t, t की जगह टी की वैल्यू, और आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अब हम चलते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, integration of sec x into log sec x plus tan x दिया हुआ है, तो यहाँ log sec x plus tan x जगह टी, तो लॉग का तो हो गया one over sec x plus tan x, sec x का हो गया सेक एक्स टेन एक्स और टेन एक्स का हो गया sec square x d x d t हो जाएगा। यहाँ पर सेक एक्स कॉमन ले लिया जाएगा, sec x plus tan x over sec x plus ये कैंसिल हो जाएगा, तो डी एक्स डी टी, तो sec x d x d t हो जाएगा, तो ये sec x d x d t में चला गया, तो ये आपका आ गया टी डी टी आपका सीधा आ गया, तो टी का integration t square by two plus c आपका आ जाएगा, टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं, तो ये है फ्रेंड्स आपका let I equal to integration of cosec x dot log cosec x minus cot x d x आपका है, तो log cosec x minus cot x equal t आप पुट करोगे तो लॉग का तो one over cosec x minus cot x, cosec का हो जाएगा माइनस कोसेक कॉट और कॉट का हो जाएगा माइनस कोसेक स्क्वायर, तो minus minus plus cosec square d x equal d t हो जाएगा। कोसेक एक्स कॉमन आ चुका है, cosec x minus cot x over ये, ये कैंसिल हुआ, cosec x d x d t हो चुका है। यहाँ पर friends integration of t d t, तो ये आपका आंसर आ चुका है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ये है आपका let I equal to integration of sec square x over under root one minus tan square x d x, तो टेन एक्स की जगह यहाँ टी पुट होगा फ्रेंड्स, तो यहाँ sec square x d x d t हो जाएगा, तो integration of d t over under root one minus t square, तो ये आपका साइन इनवर्स टी होता है, टी की जगह टी की वैल्यू रखो, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर देखिए sec square x integration of sec square x, let I equal to तो सभी मानना है, मैं पहले आपको बता चुका हूँ कई बार, तो ये आपका आ जाएगा दिया हुआ जो sec square x over a plus b tan x d x, तो डिनोमिनेटर की जगह टी पुट होगा, ए का डिफ्रेंसिएशन जीरो हो जाएगा, बी टेन का sec square x d x d t हो जाएगा, sec square x d x one by b d t आपका हो जाएगा, तो यहाँ पर one by b d t और ओवर टी हो जाएगा, वन बाई बी बाहर आ गया, वन ओवर टी, तो लॉग टी, टी की जगह टी की वैल्यू और आपका आंसर आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, integration of sine x over one plus cos x d x, तो वन प्लस कॉस एक्स जगह टी पुट करो, तो यहाँ पर वन का जीरो हो जाएगा, कॉस का minus sine x d x d t हो जाएगा, तो sine x d x equal minus d t, तो माइनस बाहर आ गया, डी टी बाई टी का integration log t plus c, तो यहाँ टी की जगह वन प्लस कॉस एक्स आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फिर देखते हैं, देखिए ये है आपका six part, let I equal to under root tan x into one plus tan square x, तो वन प्लस टेन स्क्वायर क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है, टेन एक्स जगह टी पुट करो तो यहाँ पर आ जाएगा sec square x d x d t, तो टी की वन बाई टू इंटीग्रेशन करके लास्ट में टी की जगह टी की वैल्यू प्लस सी आपका कर दिया जाएगा। तो ये आपका एग्जाम्पल एट, यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, तो x square into sine square x cube मैंने आपको बताया था, एक पावर जब अधिक होती है उसकी जगह टी पुट किया जाता है आगे से, तो x cube equal t three x square d x d t हो जाएगा, x square d x one by three d t हो जाएगा, वन बाई थ्री बाहर, तो sine square t d t आपका आ जाएगा। साइन स्क्वायर टी का फॉर्मूला क्या होता है, one minus cos two t by two d t आपका आ जाएगा, वन बाई सिक्स बाहर आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, वन का इंटीग्रेशन अलग और कॉस टू टी का अलग हो जाएगा, टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी। नेक्स्ट आपका फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए X integration of x square sine cube x cube cos x cube d x है। साइन एक्स क्यूब की जगह, साइन एक्स क्यूब की जगह, खाली साइन एक्स क्यूब की जगह यहाँ पर टी पुट होगा, कॉस एक्स क्यूब और एक्स क्यूब का three x square d x d t हो जाएगा, x square cos x cube d x equal one by three d t आपका आ जाएगा, वन बाई थ्री आपका बाहर, डी टी की जो वैल्यू आपकी होगी, डी टी की वैल्यू क्या है यहाँ पर देखिए, x square cos x cube d x की जगह one by three d t आया, तो यहाँ पर ये आया आपका टी क्यूब और बाकी आपका डी टी हुआ, तो टी क्यूब का इंटीग्रेशन टी power four by four plus c और ये आपका आंसर हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम चलते हैं, तो let I equal to integration of cos x over one plus sine square x d x आपका होगा, तो यहाँ पर हम साइन एक्स की जगह टी पुट करेंगे, cos x d x d t, तो ये टेन इनवर्स टी, टी की जगह टी की वैल्यू रख दी जाएगी, आंसर आपका आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए integration of one minus sine x over x plus cos x का whole square d x, x plus cos x equal to t, तो एक्स का वन हो जाएगा, कॉस का minus sine x d x equal to d t हो जाएगा। तो यहाँ पर ये integration of d t over t square, तो ऊपर ले जाएंगे, माइनस की पावर हो जाएगी, प्लस वन करोगे तो टी की power minus one over minus one, तो माइनस वन ओवर टी, और टी की जगह टी की वैल्यू यहाँ रख दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्थ है, let I equal to integration of one plus tan x over x plus log sec x का क्यूब इंटू डी एक्स, तो x plus log sec x जगह टी पुट करोगे तो ये आपका जो one plus log sec x का डिफ्रेंसिएशन मैं आपको बता देता हूँ, वन ओवर सेक एक्स और सेक एक्स का हो जाएगा सेक एक्स और टेन एक्स, तो फ्रेंड्स सेक से सेक कैंसिल, तो आपका क्या आया टेन एक्स आपका आ चुका है। तो यहाँ पर देखिए वही इसने दिखाया है, जो आप इसका डिफ्रेंसिएशन करोगे तो एक्स का तो वन और लॉग सेक एक्स का टेन एक्स आ चुका है, एक्स का डी एक्स और टी का आपका डी टी हो जाएगा। तो यहाँ पर integration of d t over t cube, integration किया, टी की जगह टी की वैल्यू पुट की, आंसर आपका आ चुका है। अब देखिए आपका ये क्वेश्चन है, let I equal to integration of under root one plus sine square t sine two t d t है आपका। तो यहाँ पर क्या करोगे आप, one plus sine square t की जगह जेड पुट करोगे तो ये फ्रेंड्स आपका हो जाएगा वन का तो जीरो, पहले पावर का खोलोगे two sine t, sine t का cos t d t d z, तो यहाँ पर sine two t d t d z हो जाएगा, under root z d z, तो अंडर रूट जेड का जो इंटीग्रेशन फ्रेंड्स आपका आएगा जेड की power three by two over three by two, three by two का टू बाई थ्री, जेड की power three by two plus c और आना है यहाँ, यहाँ पर प्लस सी आप कर देना खुद ही। तो क्या होगा ये टू बाई थ्री, जेड की जगह जेड की वैल्यू क्या रखी जाएगी one plus sine square t की power three by two plus c आपका आंसर आ चुका है। तो फ्रेंड्स ये आपका जो थर्ड पार्ट है वो यहाँ पर फिनिश हो चुका है। तो वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे समय समय पर हमारे जो नोटिफिकेशंस हैं वीडियोज़ के वो आप तक पहुंच सकें। Thank you.